नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. आपका PPO में कई बार ऐसे देखा जाता है कि आपका फैमिली का नाम जो लिखा हुआ है वो आपका आधार कार्ड, वोटर कार्ड और अदर्स जो डॉक्यूमेंट आपका है सिविल का, उसके साथ मैच नहीं हो रहा है। इस सिचुएशन में आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है नाम चेंज कराना। तो दोस्तों, आप कैसे आपका PPO में, डिस्चार्ज बुक में आपका फैमिली का वाइफ का नाम कैसे चेंज कराएं। इसके अलावा विडोज़ के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाता है फैमिली Pension पाने के लिए। जब फैमिली Pension का बारी आती है उस समय देखा जाता है कि आपका जो PPO में नाम है वो उस नाम के साथ उनका जो Aadhaar card, voter card, PAN card, इसका जो नाम, date of birth जो है वो मैच नहीं कर रहा है। तो उस समय एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। ये प्रॉब्लम ना हो इसलिए आप, आप अभी से आप ये सिस्टम जान ले कि कैसे आपका वाइफ का नाम PPO में, डिस्चार्ज बुक में कैसे चेंज करवाए। तो आज का इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप इस नाम को चेंज करेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए आप डायरेक्ट जा सकते हैं हमारा वेबसाइट में, जो कि इस वक्त आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये है हमारा website Exservicemen Info Club. यहाँ पे आपको हर तरह का news इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है, चाहे वो Pension का हो, pay fixation का हो, जॉब्स का हो, Disability Pension, CSD, ECHS, हर चीज़ का, वेलफेयर रिलेटेड सब चीज़ आपको यहाँ पे मिलता है। तो दोस्तों, अब देख लेते हैं कैसे आप चेंज करेंगे वाइफ का नाम PPO एंड डिस्चार्ज बुक में। इसके लिए आपको ये जानना जरूरी है कि आप कौन-कौन सा चीज़ें चेंज करवा सकते हैं। देखिए, आप inclusion oblique deletion of letter, कोई एक सिंगल लेटर या मोर देन वन लेटर आप जोड़ सकते हैं या डिलीट करवा सकते हैं। और क्या कर सकते हैं, inclusion oblique deletion of first name, middle name and surname. मान लीजिए कोई फर्स्ट name गलत है या मिडिल name गलत है या सरनेम गलत है, तो उसको आप डिलीट भी कर सकते हैं या जोड़ भी सकते हैं। और क्या है तीसरा, inclusion oblique deletion of any part of the name, नाम का कोई भी पार्ट को आप जोड़ भी सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। Change in name on change of marital status, शादी का बाद जब नाम चेंज होता है वो भी चेंज आप यहाँ पे करा सकते हैं और स्प्लिट कर सकते हैं, मार्जर कर सकते हैं एनी पार्ट्स को, है जैसे कि रविंद्रनाथ, तो रविंद्र और नाथ ये दोनों अलग अलग हो गया, किसी का एक साथ है, एक साथ है तो किसी का अलग है, अलग करा सकते हैं, है ना। तो इस तरह का ये सारी चीज़ें आप करवा सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए इसके लिए बहुत सिंपल सी बात है, एक व्हाइट पेपर में आपको एक एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है। एप्लीकेशन में किसको लिखना है, जिला सैनिक बोर्ड को लिखना है, जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर को लिखना है एक एप्लीकेशन, और वहां पे आपको ये लिखना है कि मेरी जो Pension डॉक्यूमेंट्स है उसमें ये नाम है wife का और बाकी जो डॉक्यूमेंट है उसमें ये नाम है। तो आपका जो Aadhaar card, PAN card, bank का जो डॉक्यूमेंट्स है और भी जो भी सिविल का डॉक्यूमेंट्स है उसमें जो नाम है सेम name होना चाहिए PPO में। इसलिए आपका आपका जो आर्म फोर्सेस का जो डॉक्यूमेंट्स है उस डॉक्यूमेंट में नाम चेंज करवाने के लिए आपको एक रिक्वेस्ट लेटर लिखना है और साथ में क्या देना है, साथ में आपको ये जो डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट मैं बता रहा हूँ ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको देना पड़ेगा। कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स है, देखिए सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट है वो है photocopy of discharge book duly attested by जिला Sainik welfare officer. Original discharge book आपने नहीं देना, फोटोकॉपी ही केवल मात्र देना है, ओरिजिनल आपके पास रखना है। दूसरा क्या डॉक्यूमेंट देना है, self attested copy of Aadhaar card, ठीक है, आधार कार्ड का अटेस्टेड कॉपी देना है। और क्या देना है, attested copy of pension certificate या फिर पैन कार्ड या फिर बर्थ सर्टिफिकेट या फिर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट या फिर वोटर कार्ड या पा, पासपोर्ट, इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपको देना है, ठीक है, जिस हिसाब से नाम चेंज होगा। और कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए, एक एफिडेविट चाहिए या फिर उसमें एफिडेविट क्या होगा, उसमें सेल्फ डिक्लेरेशन होगा, ठीक है, ड्यूली अटेस्टेड बाय जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर, जो कि ओरिजिनल में चाहिए, ठीक है। एक एफिडेविट करना है जिसका प्रोफार्मा आपको मिल जाएगा, मैं अभी लिखा दूंगा। और ये सारी चीज़ें प्रोफार्मा आपको पाने के लिए आप हमारी जो वेबसाइट है जो आप देख सकते हैं exservicemen Info Club, यहाँ पे जैसे ही इसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ क्लिक करते ही आप इस पेज में आएंगे और वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, लिंक में क्लिक करते ही आपको सारे फॉर्म्स मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है वो क्या है, newspaper advertisement for change of name of spouse as per specimen. ये भी एक स्पेसिमेन है, उस हिसाब से जो फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में आपको एक न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देना है कि मेरी wife पहले ये नाम था और अभी ये नाम हुआ है, चेंज ऑफ name का, ठीक है, इसका स्पेसिमेन है। उस हिसाब से आपको लोकल कम से कम दो लैंग्वेज में आपको देना है एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। अब ये सारे डॉक्यूमेंट के साथ आपका एप्लीकेशन जब जिला सैनिक बोर्ड में आ जाएगा, जिला सैनिक बोर्ड सभी डॉक्यूमेंट्स को स्क्रूटिनाइज करके रिकॉर्ड्स में भेज देंगे। रिकॉर्ड में फिर स्क्रूटिनाइज होगा, आपका जो सीट रोल है उसके साथ देखेंगे, मैच करेंगे और उसके बाद फिर एक वाईसी रिकॉर्ड्स का अप्रूवल लेंगे। अप्रूवल होने के बाद फिर क्या होगा, आपका एक DO part two order generate होगा, जो non effective series of part two order कहते हैं। तो इसमें जो पार्ट टू ऑर्डर होगा, इसके बाद आपका जितने भी डॉक्यूमेंट्स है आर्म फोर्सेस का, वो सारे डॉक्यूमेंट्स में आपका रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है सभी जगह में जहाँ पे आपका वेब का पहले जो नाम था वो चेंज हो गया, वहाँ पे इसका एंट्री किया जाएगा। और फिर इसी का एक कॉपी एलपीसी का डाटा शीट का द्वारा पीसीडीए Pension को भी भेजा जाएगा, ताकि आपका जो PPO है वो करिजेंडम PPO बनेगा, फिर आपके पास वो PPO भी भेजा जाएगा। दूसरा क्या होगा, सेम ये जो पार्ट ऑर्डर है इसका एक कॉपी आपके पास भेजा जाएगा, एक कॉपी जिला सैनिक बोर्ड को भी भेजा जाएगा। आपका क्या काम है, पार्ट ऑर्डर जैसे आपको मिल जाता है आपको क्या करना है, पार्ट ऑर्डर का साथ आपका डिस्चार्ज बुक लिखे जाना है जिला सैनिक बोर्ड में। वहाँ पे वो लोग क्या करेंगे, पार्ट ऑर्डर को देख के आपका जो डिस्चार्ज बुक है वहाँ पे रेक्टिफिकेशन करके स्टैम्प लगा के साइन कर देंगे। तो अब ये हो गया कंप्लीट प्रोसेस हो गया। फॉर्मेट्स के लिए देखिए हमारे जो वेबसाइट है यहाँ पे दिया हुआ है format of affidavit and other forms, तो यहाँ पे क्लिक करने से आपका ये खुल जाएगा। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिए फॉर्मेट यहाँ पे खुल रहा है। सो दोस्तों इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि आप बच्चों का, वाइफ का, ब्रदर्स का, फादर मदर्स का, किसी का भी अगर date of birth में कोई प्रॉब्लम हुआ है तो वो जो date of birth में जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व करेंगे, इस बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इस उम्मीद के साथ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।